नमस्कार, pcs current news में आपका स्वागत है। pcs current news में अभी की खबर है Rabindranath Tagore जयंती 2022। 7 मई को Rabindranath Tagore की जयंती मनाई जाती है। इस वर्ष इनकी 161वीं जयंती है। Rabindranath Tagore को गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता है। इनका जन्म 7 मई 1861 को कोलकाता में हुआ था। ये एक लेखक, संगीतकार, समाज सुधारक, चित्रकार, दार्शनिक, नाटककार और कवि भी थे। इनके पिता का नाम देवेंद्रनाथ टैगोर और माता का नाम शारदा देवी था। वर्ष 1913 में अपने उपन्यास गीतांजलि के लिए साहित्य में नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय बने। वे भारत के साथ ही एशिया महाद्वीप में नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले व्यक्ति हैं। उन्होंने शैक्षणिक संस्थान विश्व भारती की स्थापना की थी। विश्व भारती देश का सबसे पुराना केंद्रीय विश्वविद्यालय भी है। इन्होंने भारतीय राष्ट्रगान जनगण मन की रचना की थी। बांग्लादेश के राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला की भी रचना का श्रेय इन्हीं को जाता है। सन 1919 के जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद इन्होंने विरोध स्वरूप अपनी नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी। अर्जेंटीना के फिल्म निर्देशक पाब्लो सीजर ने Indo Argentina film thinking of him बनाई है, जो 6 मई 2022 को भारत में रिलीज हुई है। ये फिल्म Rabindranath Tagore और अर्जेंटीना के लेखक विक्टोरिया ओकाम्पो के संबंध की कहानी पर आधारित है। आइए जानते हैं इनकी प्रसिद्ध रचनाएं। गीतांजलि, गोरा, पानी और पुल, ये भारत पाकिस्तान विभाजन पर केंद्रित है। आग की किरकिरी और ठकुरानी बहू का बाजार। आइए एक विचारक के रूप में इनके प्रसिद्ध विचार जानते हैं। यदि आप सभी गलतियों के लिए दरवाजे बंद कर देंगे तो सच बाहर रह जाएगा। मित्रता की गहराई परिचय की लंबाई पर निर्भर नहीं करती। प्रसन्न रहना बहुत सरल है, लेकिन सरल होना बहुत कठिन है। प्रत्येक शिशु ये संदेश लेकर आता है कि ईश्वर अभी मनुष्यों से निराश नहीं हुआ है। समय परिवर्तन का धन है, परंतु घड़ी उसे केवल परिवर्तन के रूप में दिखाती है, धन के रूप में नहीं।